Hello I am doctor Irfan और मैं एक डेंटिस्ट हूँ। तो जो हमारा आज का टॉपिक है वो ये है कि आज जो हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा जो लापरवाही है वो दांतों को लेकर है कि 90 परसेंट लोगों के दांत खराब हैं। उसकी वजह क्या है कि हम दांतों को लेकर जागरूक नहीं है, उनकी हमें फ़िक्र नहीं है दांतों की। मैंने देखा कि मेरे पास पेशेंट आता है, 16 साल एज है, 20 साल एज है, 22 साल के 22 साल के यंग लड़के या लड़कियों तक के मैंने टूथ एक्सट्रैक्शन किया है, यानी कि जो दाढ़ें होती हैं उनको मैंने निकाला है, यानी कि तीन ऊपर हैं तीन नीचे हैं, टोटल मिला के होती हैं बारह। बारह में से पता चला कि आठ निकल चुकी हैं, सिर्फ विजडम टूथ बची हैं। इसकी वजह क्या है कि लापरवाही। क्या होता है अक्सर कि मुंह के अंदर एक दांत अगर ख़राब होता है तो हमारी थिंकिंग क्या रहती है कि यार दर्द थोड़ी कर रहा है, दर्द थोड़ी है, पड़ा रहने दो। तो जिससे क्या होता है कि दांतों की एक चैन होती है। अगर मान लीजिए कोई दांत एक ख़राब पड़ा है मुंह के अंदर और आप उसको उसका ट्रीटमेंट नहीं लेते, अगर ट्रीटमेंट नहीं ले सकते तो आप उसका एक्सट्रैक्शन करा सकते हैं, उसे निकलवा सकते हैं। अगर उनमें से आप कोई काम नहीं करते तो क्या होता है, उस दांत की जो सड़न होती है वो दूसरे दांत को डिवाइड करता है, यानी कि एक दांत से दूसरे दांत में, जिसका रीज़न, जिसका मसला क्या रहता है कि मान लो एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, ऐसे करके आपके सारे दांत खराब होते रहते हैं। आगे चल के क्या होता है कि आपको खाना खाने में, बाइट करने में बहुत ही ज़्यादा परेशानियां आने लगती हैं, जिससे उन्हें खाना खाने में परेशानी होने लगती है। अब वजह क्या रहती है कि मान लीजिए हमें फीवर आया, या हमारे सर में दर्द है, या हमारे कमर में दर्द है, या हमारे बॉडी के किसी भी हिस्से में कोई तकलीफ़ या कोई परेशानी है, तो हम क्या करते हैं कि हम डॉक्टर से जाके मिलते हैं, उससे ट्रीटमेंट लेते हैं और अपना इलाज कराते हैं। पर दांतों के मामले में ऐसा नहीं होता। अगर मान लीजिए हमारे दर्द है तो हम क्या करते हैं कि हम मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, वहाँ पे अक्सर लोगों को क्या रहता है, लाल पन्नी, हरी पन्नी, नीली पन्नी की टेबलेट ली और एक गोली खा ली, दर्द बंद हो गया, बोले कहानी ख़त्म, बोले अब आराम हो गया, जो कि सबसे ही ज़्यादा गलत है, बिल्कुल गलत है, जिससे आपको कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है। आप अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। दांत क्या है? दांत हमारी बॉडी का एक मेन पार्ट है। अगर आप सेहत बनाते हैं तो कोई सेहत बनाने के लिए अगर खाना खाएंगे तो कहाँ से खाएंगे? दांतों के जरिए से, मुंह के जरिए से। पहली स्टेप है। दवा लेंगे तो कहाँ से लेंगे? मुंह के जरिए से। कोई भी ऐसा काम जिसे हम बॉडी ग्रोथ करते या बीमारी है, जो भी है, सबसे जो मेन अहम काम है वो हमारे दांतों का है। और हमें अपनी बॉडी को स्वस्थ रखना है, सौ बीमारियों से अगर बचना है, मान लीजिए लीवर में इन्फेक्शन है, या हमारी किडनी में इन्फेक्शन है, या हमारी आंत में इन्फेक्शन है, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि हमारे मुंह में दांत खराब पड़ा हुआ है। अब पता चला वो दांत सड़ रहा है, वो दांत पस बना रहा है मुंह के अंदर, उसके बावजूद क्या होता है, हम खाना पीना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, अब क्या है, जो पस बन रहा है मुंह के अंदर, जो दाढ़ सड़ रही है, जब हमने पानी पिया तो वो सारी गंदगी, वो तो क्या होता है कि पता चला हमने खाना खाया, पानी पिया, तो अब क्या हुआ कि दांत में पस पड़ रहा है, गंदगी पड़ रही है। अब हमने पानी पिया तो क्या हुआ, सारी गंदगी पेट के अंदर। खाना खाया, दांतों की सड़न या जो भी उसके अंदर इन्फेक्शन हुआ, खाना खाया, खाने के जरिए कहाँ गया, पेट के अंदर। अगर आपके दांत स्वस्थ नहीं है, दांत अच्छे नहीं हैं, दांत खराब पड़े हुए हैं, तो क्या हुआ, जो मुंह के अंदर गंदगी बन रही है, जो इन्फेक्शन बन रहा है, वो सारा आपके पेट के अंदर जा रहा है। अब पेट के अंदर जाने के बाद क्या होता है, लीवर इन्फेक्टेड, किडनी इन्फेक्टेड, आपकी आंत में परेशानी, खाना डाइजेस्ट नहीं होना, गैस बनना, सौ तरीके की बीमारियां बनती हैं एक दांत खराब होने से। और हम सबसे बड़ी लापरवाही किधर करते हैं, दांतों के ही मामले में। गैस का इलाज कराते हैं, पता चला मुंह में दांत सड़ रहा है, उसके जरिए से इन्फेक्शन फैल रहा है। आपने कभी देखा होगा कि जो हार्ट पेशेंट होते हैं, हार्ट पेशेंट, दिल के पेशेंट होते हैं जो, उनका अगर बाईपास सर्जरी होनी हो, होना होता है या किसी का हुआ होगा, तो सबसे पहले डॉक्टर एक काम करता है कि अगर आपके मुंह में एक भी दांत खराब है तो बोलता है पहले आप डेंटिस्ट के पास जाइए और अपने दांतों का ट्रीटमेंट लेके आइए। सबसे पहली वजह क्यों, ऑपरेशन तो हार्ट का हो रहा है, दांत से क्या लेना देना? नहीं, क्योंकि दांत का बॉडी में बहुत ही अहम रोल है। अगर ये जितने अच्छे होंगे, जितने स्वस्थ रहेंगे, आप उतनी ही बीमारियों से बचे रहेंगे। और सबसे बड़ी की क्या कमी है कि दांतों के मामले में हम दवाई जो है वो एक डेंटिस्ट से नहीं लेते, दांतों में जो परेशानी होती है उसकी दवा हम मेडिकल से ले लेते हैं, जो कि गलत है। इसलिए अगर दांतों में आपको कोई भी परेशानी है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो किसी अच्छे डेंटिस्ट से मिलकर उससे सलाह लें, उससे कंसल्ट करें और अपने दांतों का ट्रीटमेंट कराएं। अच्छा, एक बात सुनने में क्या आती है कि 16 साल बच्चे, 17 साल के बच्चे हैं, उनके दांत खराब हो रहे हैं। तो सबसे बड़ा रीज़न है रात में ब्रश नहीं करना। अगर आप रात में ब्रश करते हैं तो आप अपने दांतों को बचा सकते हैं। अगर रात में ब्रश नहीं करते हैं तो आपका कोई भी दांत सेफ नहीं है। सुबह में ब्रश करना ऐसा है कि करना और नहीं करना दोनों बराबर, कोई भी बेनिफिट नहीं है। बस इतना हो जाएगा हाँ सफाई हो गई। अगर आप चाहते हैं कि बेनिफिट, तो कोई भी बेनिफिट नहीं होता है। जब सुबह रात का ब्रश छोड़ के और सुबह में करते हैं तो आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होता है। तो अगर आपके दांतों में कोई परेशानी है या प्रॉब्लम है तो आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं, हमें कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और कोई भी दांतों से रिलेटेड आपको परेशानी हो तो आप हमारे क्लिनिक पे विजिट कर सकते हैं। हमारे क्लिनिक का पता है हिलाल डेंटल क्लिनिक, गोला रोड, बिलसंडा, डिस्ट्रिक्ट पीलीभीत। मोबाइल नंबर है eight two seven three zero eight zero eight five eight. Thank you.